बॉक्स ऑफिस पर अगले साल धमाका होने वाला है। दरअसल सामने आई मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो kartik aaryan, salman khan और ajay devgn तीनों ही सुपरस्टार्स की फिल्में अगले साल एक ही मौके पर रिलीज हो रही हैं। जी हां, दिवाली पर इन तीनों का ही आपस में तगड़ा क्लैश होने वाला है। ये धमाका बेहद खास होने वाला है। एक तरफ kartik aaryan अपनी भूल भुलैया के पार्ट थ्री को लेकर आ रहे हैं, तो वहीं दूसरी तरफ ajay devgn अपनी हिट फ्रेंचाइजी सिंघम के तीसरे पार्ट को लेकर मैदान में उतर रहे हैं। और तो और salman khan अपने हिट कैरेक्टर प्रेम के साथ दर्शकों को एंटरटेन करने आ रहे हैं। ट्रेड एनालिस्ट तनन आदर्श के मुताबिक सिंघम फ्रेंचाइजी का तीसरा पार्ट अगले साल दिवाली के मौके पर सिनेमा घरों में दस्तक देने वाला है। रोहित शेट्टी और ajay devgn की इस फिल्म का नाम singham again रखा गया है। इस फिल्म की शूटिंग इसी साल जुलाई से शुरू कर दी जाएगी। वहीं पिंक विला की एक रिपोर्ट की माने तो salman khan और फिल्म डायरेक्टर सूरज बड़जात्या एक बार फिर साथ नजर आने वाले हैं। दोनों फिल्म prem ki shaadi पर इस साल के अंत में काम शुरू करने वाले हैं। सोर्सेज से मिली जानकारी के मुताबिक ये फिल्म अगले साल दिवाली पर रिलीज होगी। हालांकि अभी तक इस फिल्म की आधिकारिक घोषणा नहीं हुई है। वहीं बीते हफ्ते भूषण कुमार ने हिट फ्रेंचाइजी भूल भुलैया के तीसरे पार्ट की घोषणा की थी। दूसरे पार्ट की ही तरह bhool bhulaiyaa 3 में भी kartik aaryan रूह बाबा बनकर लौटने वाले हैं। ajay devgn और salman khan के साथ kartik aaryan की भी ये फिल्म दिवाली 2024 पर आने वाली है। ऐसे में साफ हो गया है कि kartik aaryan, salman khan और ajay devgn के बीच तगड़ा क्लैश होने वाला है। वो बात अलग है कि अगर कोई सुपरस्टार अपनी फिल्म की रिलीज डेट बदल देता है तो, लेकिन फिलहाल तो दिवाली पर इन तीनों फिल्मों का रिलीज होना तय मान लीजिए। और अगर ऐसा होता है तो देखने वाली बात तो ये होगी कि तीनों ही फिल्मों में से बॉक्स ऑफिस पर बाजी कौन सा सुपरस्टार मारता है, किसकी फिल्म सिनेमाघरों में अपना जलवा दिखा पाती है और कौन किसको इस जंग में मात दे पाता है। खैर, आप लोग इस क्लैश के लिए कितने ज्यादा एक्साइटेड हैं और क्या लगता है आपको अगर ये क्लैश हुआ तो इस क्लैश में किसकी जीत होगी? शेयर कीजिएगा अपने जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में।